हाई डेवलपर्स सो अब बात करेंगे Switch Case के बारे में कि जावा के अंदर Switch Case क्या होता है। तो पहला क्वेश्चन हमारा यही रहेगा। उसके बाद में हम लोग एग्जाम्पल देखेंगे और नॉर्मल एग्जाम्पल के साथ साथ हम लोग यूजर से इनपुट लेके किस तरीके से Switch Case को इंप्लीमेंट कर सकते हैं वो भी समझेंगे, और लास्ट में कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन डिस्कस करेंगे कि Switch Case के ऊपर क्या क्या इंटरव्यू क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं जॉब के लिए। सो, पहला हमारा क्वेश्चन बहुत सिंपल है कि Switch Case होता क्या है, कहाँ पे इसको यूज करते हैं। देखो ये थोड़ा सिमिलर होता है इफ एल्स कंडीशन के जैसा ही। जब हमारे पास दो तीन कंडीशन होती हैं तो हम लोग normal if else condition use कर लेते हैं। मान लो हमारे पास यहाँ पे एक नॉर्मल कंडीशन तो इफ यूज कर लिया, एक और कंडीशन बन गई तो हम लोगों ने एल्स इफ यूज कर लिया, और एक हमने नॉर्मली एल्स यूज कर लिया। अब अगर हमारे पास यहाँ पे कंडीशन के टाइप बन सकते हैं तीस चालीस, जैसे कि एज है वो हमें ट्वेंटी भी चेक करनी है, टेन भी चेक करनी है, फाइव भी, थर्टी भी, फोर्टी भी, फिफ्टी भी, बहुत सारी चेक करनी है। तो उस केस के अंदर हम लोग क्या करेंगे, उस केस में हम लोग Switch Case यूज करेंगे, इफ एल्स यूज नहीं करेंगे। अदरवाइज हम लोग if else if else if else if लिखते रह जाएंगे और काफी वियर्ड सा और एक लंबा सा कोड बन जाएगा, जो कि आप कह सकते हो कि एक रिलायबल कोड भी नहीं होता परफॉर्मेंस के हिसाब से भी और रीडेबिलिटी के हिसाब से भी। तो उस केस के अंदर हम लोग यूज करते हैं स्विच। अब Switch Case कैसे इंप्लीमेंट करते हैं ये मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, एक न्यू फाइल बना लूंगा और इस वाली फाइल को मैं हटा देता हूँ, इसकी मुझे जरूरत नहीं है। अब मैं यहाँ पे एक न्यू फाइल बनाता हूँ, इसका मैं यहाँ पे नाम रख लेता हूँ लेट्स से स्विच एग्जाम्पल। और सिंपली सबसे पहले मैं यहाँ पे एक स्टैटिक वॉइड मेन फंक्शन बना लेता हूँ। तो public static void main function बनाया, स्ट्रिंग टाइप का इसके अंदर हम लोग एक एरे ले लेंगे एंड उसके बाद में हम लोग यहाँ पे कुछ शाउट कर देते हैं, जैसे कि शाउट कर दिया मैंने यहाँ पे स्विच एग्जाम्पल। इसको एक बार के लिए रन करके देखेंगे। ऐसा हम लोग हर बार करते हैं ताकि जो बेसिक प्रोग्राम बनाए वो प्रॉपरली रन करेगा। उसके बाद हम लोग उसमें जो जिस टॉपिक पे video बना रहे हैं, जैसे भी Switch Case को बना रहे हैं, तो वो इंप्लीमेंट करके देखेंगे। ठीक है, अब मान लो कि मेरे पास यहाँ पे एक एज नाम से वेरिएबल है, ठीक है, जिसकी वैल्यू है मेरे पास यहाँ पे ट्वेंटी। ऑल राइट, सिंपल है, कुछ भी दिक्कत नहीं है। अब इसकी वैल्यू ना, जैसे अभी तो मैंने ट्वेंटी दे दी, बट इसकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है, दस भी हो सकती है, मुझे दस भी चेक करनी है, दस के अंदर मुझे कुछ और कोड लिखना है, बीस के लिए कुछ और, तीस के लिए कुछ और, चालीस के लिए कुछ और, पचास के लिए कुछ और। तो अगर मैं यहाँ पे इस तरीके से लिखना शुरू करूंगा ना, मान लो कि इफ, ठीक है, एज इक्वल टू टेन, इस तरीके से एज इक्वल टू टेन, तो ये वाला कोड रन करो। ठीक है, एल्स इफ मैं यहाँ पे लिखूंगा कि अगर एज इक्वल टू ट्वेंटी है तो फिर मेरा ये वाला कोड एग्जीक्यूट करना शुरू करो। और इसके साथ साथ फिर मैं क्या करता हूँ, कुछ और केसेस बनाता हूँ, जैसे कि अगर थर्टी है तो ये वाला केस रन होगा, फोर्टी है तो ये वाला केस रन होगा, अब फिफ्टी है तो मैं एक यहाँ पे केस बना लेता हूँ, मान लो कि ऐसा केस रन होगा। और यहाँ पे मैं कोड लिखूंगा हर एक ब्लॉक के अंदर, जैसे मैंने यहाँ पे कुछ लिख दिया, यहाँ पे कुछ लिख दिया, इस तरीके से। तो कितने ही फेल्स ही फेल्स बन रहे हैं। और ये तो मैंने कुछ एग्जाम्पल लिए हैं कि दस, पंद्रह, बीस, अब तो इतने या फिर सौ, पचास केसेस वगैरह भी हो सकते हैं। तो उन सबको हैंडल करने के लिए इफ एल्स एक प्रॉपर तरीका नहीं है। उसके अंदर हम लोग यूज करते हैं Switch Case. तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे स्विच। Switch Case के अंदर हम लोग कंडीशन पुट करेंगे, किस वेरिएबल के ऊपर हमें कंडीशन लगानी है। मुझे लगानी है एज के ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग बनाएंगे केस। यहाँ पे मैं लिखता हूँ केस, और केस के अंदर मैं जो भी स्टेटमेंट लिखूंगा वो चलेगी। केस कब चलेगा कि अगर एज है टेन तो क्या होने वाला है। बट मैंने यहाँ पे गड़बड़ कर दी, एक्चुअली टेन पहले आएगा और कोलन के बाद में जो भी स्टेटमेंट मैं लिखना चाहूँ वो लिख सकता हूँ। सो, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक सिस्टम आउट लिख देता हूँ, system dot out dot print L N, और यहाँ पे लिख दूंगा यूजर एज इज टेन, और उसके अंदर आपको यहाँ पे जो भी कुछ कोड लिखना है, कुछ भी कैलकुलेशन करनी है, वो कुछ भी लिख सकते हो आप, ठीक है। मैंने एक छोटी सी लाइन लिख दी। अब सेकंड यहाँ पे एक और केस बनेगा, यहाँ पे आएगा केस अगर ट्वेंटी है तो फिर क्या बनेगा, तो सेम इसी तरीके से यहाँ पे कर लो, इसको हटा देता हूं मैं, यहाँ पे लिखूंगा एक और शाउट, और यहाँ पे डाल दूंगा यूजर एज इज ट्वेंटी, ठीक है। इस तरीके से मान लो जितने मुझे केसेस बनाने हैं तो इसके अंदर बेटर रीडेबिलिटी आएगी, परफॉर्मेंस भी थोड़ी बेटर रहेगी। अगर हमारे पास बहुत ही ज़्यादा केसेस हैं, यहाँ मैं एक थर्टी का केस ले लेता हूँ, एक थर्टी का केस हो गया, ठीक है। यहाँ पे आ गया थर्टी, उसके बाद फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी जितने मर्जी केस बनाते रहो बनते रहेंगे। एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, यहाँ पे ब्रेक कर देना। अगर ये वाला केस मैच हो गया तो इसको ब्रेक कर दो भाई कि आगे हमें कोड एग्जीक्यूट करने की जरूरत नहीं है, हमारी स्टेटमेंट यहाँ पे मैच हो चुकी है, ठीक है। अब क्या होगा, अब मान लो जो एज है ये फोर्टी है, अब और फोर्टी वाला केस भी लिख दिया हमने, अगर यहाँ पे एज आ गई ट्वेल्व, वो केस मैच नहीं करा, तो कुछ डिफॉल्ट केस भी होना चाहिए, राइट, बिल्कुल ही अलग केस होना चाहिए कि अगर कुछ भी वैल्यू मैच नहीं हो रही तो वो चलना चाहिए ना। फिर उस केस के अंदर हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कर सकते हैं डिफॉल्ट, डिफॉल्ट, और डिफॉल्ट के अंदर जो भी कर दो तो यहाँ पे कर दो user age is not matching with any case, यहाँ पे लिख देता हूँ मैचिंग, ऑलराइट। सो ये हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे जैसे मैंने बारह एज कर ली, तो अभी के लिए मैं सबसे पहले दस इसको रन करके चलता हूँ और देखता हूँ मुझे क्या स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करके देते हैं। ये मुझे एक तो यहाँ पे हम लोगों ने ऊपर लिखा हुआ है कि तो एग्जीक्यूट करेगा, उसके बाद में एज टेन वाला जो केस है उसको एग्जीक्यूट करेगा। देखो एज टेन आ गया यहाँ पे, ठीक है। ऊपर वाले का स्टेटमेंट हटा दोगे तो आप हटा भी सकते हो। अब मैं यहाँ पे करता हूँ थर्टी, तो थर्टी वाला केस एग्जीक्यूट हो जाएगा।
And here we go thirty वाला केस आ गया। अब अगर मैंने यहाँ पे डाल दिया लेट से जो केस अवेलेबल ही नहीं है, अठारह डाल दिया, अठारह है ही नहीं इसके अंदर तो ये चला जाएगा लास्ट के अंदर। User age is not matching with any case यानी कि जो केसेस हम लोगों ने बनाए हैं, उनके साथ वो मैच ही नहीं कर रहे इस तरीके से। तो ये होगा हमारा एक नॉर्मल केस इसको मैं अभी के लिए कमेंट आउट कर देता हूँ यहाँ पे। बट अगर आपको चाहिए यूज़र से इनपुट तो आप कैसे करोगे? तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे डालता हूँ एंटर यूज़र एज कर सकता हूँ। और उसके बाद में मैं यहाँ पे एक स्कैनर क्लास ले लूँ। स्कैनर क्लास मैंने आपको बहुत बार बता दिया क्या होता है, यूज़र से इनपुट लेने में काम में आता है। इसका नाम मैं यहाँ पे रख दूंगा स्कैन न्यू स्कैनर और यहाँ पे क्या डालेंगे, सिस्टम डॉट इन। ये आपकी system dot in actually user से इनपुट लेके कोड के अंदर डाल देगा। अब उसमें क्या करता हूं मैं यहाँ पे int age is scan dot next int, ये कर दिया, ठीक है। तो अभी इसकी एज हमारे पास आ गई जितनी भी मैं यहाँ पे डालूंगा। तो मैं यहाँ पे अब डालता हूँ कुछ भी एज, लेट्स से कि बाय डिफॉल्ट मैं डालता हूँ वही मैचिंग वाली ट्वेंटी डाल देता हूँ मैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे यूजर की डाल दी ट्वेंटी, तो इसने बोला यूजर की एज ट्वेंटी वाले केस के अंदर रन कर गया। अब मैं दोबारा रन करूंगा इसको, अब मैं यहाँ पे फिर से डाल देता हूँ थर्टी, तो ये लास्ट वाले केस के अंदर चला जाएगा। और अगर मैं कुछ ऐसा डालूंगा जो मैच ही नहीं करता, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल दूंगा लेट्स से नाइन्टी नाइन डाल दिया, तो अब इसने बोला किसी भी केस से मैच नहीं कर रही है। तो इस तरीके से आप स्विच केसेस बना सकते हो, जो कि थोड़ा सा एडवांस वर्जन है इफ एल्स का, जहाँ पे हमारे पास कंडीशंस बहुत ज़्यादा होती हैं, हम लोग इफ एल्स यूज़ नहीं कर सकते, वहाँ पे हम लोग स्विच केसेस वगैरह को यूज़ कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, करा वीडियो को लाइक नहीं करा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो एंड कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना प्लीज़ मत भूलना। Thank you so much.